नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। जहां एक तरफ bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar शराबबंदी को सफल बनाने में जुटे हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने कसम खा ली है कि वो शराब के नशे को नहीं छोड़ेंगे। और इतना ही नहीं, नशे में रहने के लिए, शराब पीने के लिए अब नए तकनीक भी उन माफियाओं की तरफ से, उन लोगों की तरफ से अपनाई जा रही है, जिससे परेशानी और मुश्किलें सीएम nitish kumar की बढ़ती हुई नजर आ रही है। बता दें कि लगातार सीएम nitish kumar समाज सुधार यात्रा में जुटे हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Patna के शास्त्री नगर थाना क्षेत्र से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने सभी के होश उड़ा दिए। बता दें कि होटल में शराब के साथ ही साथ कोलकाता से लड़की को भी बुलाया गया था, जिसके बाद ये मामला पुलिस के संज्ञान में आया और सभी को गिरफ्तार भी कर लिया गया। आप तस्वीरों में देखिए कि किस तरह से ये जो रेड वो पुलिस की तरफ से की गई, जिसके बाद शराब के नशे में धुत वहां पे जो लोग मौजूद थे उनको गिरफ्तार किया गया और साथ ही साथ उन पे कार्रवाई की बात भी पुलिस की तरफ से कही गई है। बताया गया है कि शास्त्री नगर थाना क्षेत्र में संचालित शुभ यात्रा में शराब के साथ शबाब पार्टी का भी आयोजन किया गया था। इसके लिए बाकायदा कोलकाता से एक युवती को बुलाया गया था, लेकिन किसी ने होटल में चल रहे इस शराब और शबाब पार्टी की सूचना पुलिस को दे दी, जिसके बाद सूचना के आधार पर होटल शुभ यात्रा में छापा मारा गया। मौके से शराब की बोतल और एक बगैर नंबर वाली कार को भी जब्त किया गया। बता दें कि कोलकाता की युवती से पूछताछ शुरू हो चुकी है। इस कार्रवाई में होटल मैनेजर और युवती के साथ फुलवारी शरीफ के एक युवक को हिरासत में लिया गया है। पुलिस तीनों से पूछताछ कर रही है। अधिकारियों की माने तो होटल प्रबंधन को एक महीने पहले ही आगाह किया गया था, लेकिन इसके बावजूद होटल प्रबंधन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा था। इसके बाद यह कार्रवाई की गई। अब इस कार्रवाई में पकड़े गए तीनों लोगों को आज कोर्ट में पेश भी किया जाएगा। तो लगातार एक के बाद एक जो ताबड़तोड़ छापेमारी है वो पुलिस की तरफ से की जा रही है। लेकिन इस सबके बीच हैरान कर देने वाली बात यह है कि आखिर इतना मनोबल इन लोगों का कहां से बढ़ा है कि इस तरह से bihar में खुलेआम वो शराब पार्टी करते हुए नजर आते हैं। पुलिस ने चाक चौबंद लगाए हुए हैं और खुद लगातार सीएम nitish kumar भी ये अपील जनता से कर चुके हैं और साथ ही साथ उन्होंने ये हिदायत भी दी है कि किसी भी शराब के नशे में नशे करने वाले लोगों को बख्शा नहीं जाएगा, उनको छोड़ा नहीं जाएगा। लेकिन इसके बावजूद एक के बाद एक जो इस तरह के मामले हैं वो सामने आते हैं। बता दें कि Patna के शास्त्री नगर थाना क्षेत्र में ऐसा ही एक मामला सामने आया, जिसके बाद होटल में पुलिस की तरफ से रेड पड़ी, जहां से तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। हैरानी की बात तो यह है कि कोलकाता से युवती को भी यहां बुलाया गया था। बता दें कि उस युवती से अब पूछताछ चल रही है और आज उन सभी आरोपियों को कोर्ट में पेश भी किया जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4nation के साथ। नमस्कार।